जिस बात का इंतजार था सुबह से जिस बात की चर्चा हो रही थी पर नितिश कुमार थोड़ी देर में बाहर आ सकते हैं और हर किसी को जिस खबर का इंतजार था वो खबर आ गई है की जेडियू और बीजेपी का जो रिश्टा है वो तूट गया है और इसलिए अब यहाँ पर नितिश कुमार थोड़ी देर में बाहर आ सकते हैं और इसलिए यहां जो तमाम बड़े अधिकारी हैं पुलिस के वो यहां पर पहुंचे हुए हैं और यहां पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है ठीक इसी जगह पर नितिश कुमार मीडिया से बात भी कर सकते हैं इससे पहल वो गठवंदन में थे उसको छोड़ कर अब एक नए साथी के साथ नितिश कुमार आगे का सफर जो है अपना जारी रखेंगे तो जो शुरू से बाते कहीं जा रही थी अब वो ख़वर आ चुकी है और बीजेपी को इसी फैसले का इंतिजार था जब थोड़ी देर में य पहले कोई प्रतिक्रिया देने का कोई मतलब नहीं है पहले हम कोई इस्तिफा नहीं देने जा रहे हैं नहीं हम कोई अपनी प्रेस कॉंफरेंस करके अपनी बात रखने जा रहे हैं हमें इंतजार है जेडियू के फैसले का कि नितिश कुमार क्या कुछ कहते हैं और उसके ब पिहार में बीजेपी जेडियू का गटबंदन टूट चुका है यानिदी जेडियू की सरकार गई और अब आरजेडीयू की सरकार मिलकर के बनेगी इसमें कोई संशय नहीं है एक बार पवन नारा के पास चलते हैं है पवन नारा राज्यपाल से मुलाकात होकर बयान सारवजनिक तौर पर नहीं आ जाता उसके पहले यहां राबडी देवी के आवाज से कोई एलान हो इस बात की संभावना कम है लेकिन ज़रा तस्वीरें आपको दिखा देते हैं यहां समर्थकों का पहुचना शुरू हो गया है और आरज को तंद्र की असलियत है की जहहां सत्ता ऐब भीड कूली चुनाव होने के बाद सत्ता का केंदर ही तय करता है कि किस के साथ भीड है जहां कल एक गाड़ी खड़ी थी यहां गाड़ियों का काफिला है विधायक उतने ही है लेकिन सत्ता बदलते ही समर्थकों में जोश आ गया है और वो जमीन पर पहुंचे हैं लेकिन एक बात ते हैं कि तेजस्वी आदव पिस पूरी सिच्वेशन में उतावले नहीं दिखना चाहते पहले मुख् के सामने नहीं बोला एक शब तक नहीं बोला पार्टी का एजंडा क्या है आज की इस बैटक का इसके बारे में भी नहीं बोला तो आप समझ सकते हैं वेट और वाच यहां आरजेडी की तरफ से भी है क्योंकि प्लैन सेट है पूरे डिसक्शन हो चुके है अब जो आपने का माहौल है उन्हें पता है उनकी सरकार आ रही है राबडी देवी के घर के बाहर आरजेडी के करकरताओं का उनके समर्थकों का जुटना शुरू बधाईयों का सिलसला भी शुरू हो चुका है आप देख रहे हैं इस तस्वीरों में आरजेडी के कुछ निता आपको हो चुका है अब इसमें मुख्या कौने सवाल इतना रह गया है तो नितीश चंदर के पास फिर चलते नितीश रोशनी आचारेकार जैसा बयान आ रहे हैं लाल्टेन धारी चंदा यादव ने कहा तेजस्वी भवव बिहार तो क्या अगले मुख्यमंतरी बिहार के तेजस् तो यादव होंगे यह शुरू में यह कहा जा रहा था कि टेस्वी अधम की तरफ से रावणी देवी की तरफ इ theor बाते कहीं जा रही थी लेकिन हमारे पास जानकारी है दलए हुआ नितिश कुमार ही मुख्यमंत्री होंगे और जाहिर नितिश कमार आखिर क्यों छोड़े मुख्यमंत्री का पद जब अलग-अलग गठवंदन में जाकर समय से पहले गठवंदन तोड़कर जिसके ताथ चुनाओ लड़ा उसका साथ छोड़कर जो कुछ किया हु विद्धान सवा चुनाओं का लंबा वक्त है तीन साला वक्त है तो असे में आरजेडी इस पासे ही खुश है कि एक बार फिर सत्ता में साथ होगी यह अलग बात है कि तेश्वी चुनाओं में जिस तरह से लोगरिया हासिल की थी वो नितिश कुमार के खिलाफी हासिल की थी जो एंटी एंटेश कुमार की उसके खिलाफ तेश्वी यादव युवाओं के बीच में काफी लोग प्रिय हुए थे आपने रेखा होगा चुनाओं में किस तरह से उनके भीड उमर रही थी लेकिन वही तेश्वी यादव अब उसी नितिश कुमार के साथ सरकार का हिस्स गठवंदं में इतनी बार हेर फिर किया होगा तो थोड़ी देर में सब तस्वीरे साफ हो जाएंगी जिया वही यहाँ पर पहुंच जा रहा है और जेडियू के बैनर झंडे के साथ भी लोग विक्ट्री साइन दिखा कर हाथ हिला कर बता रहे हैं तो जाहीर है इस घरी का इस फैसले का सब को इंतजार था और ये खबर जब आई है तो अब इंतजार इस बात का कि नितीश कुमार थोड़ी देर में या बाहर आएंगे तो क्या कुछ कहते हैं ठीक इसी जगा पर 2013 में इसी जगा पर 2017 में बिल्कुल ऐसे ही परिस्ति थी यही सवाल एक बार फिर नित कीजिए इन जेडियू समर्थगों से बात कीजिए यह बार-बार जो खेमा बदलते हैं नितीश कुमार हर बार कप्तान वही बनते हैं उनका साथ ही बदल जाता है इस बार भी ऐसा ही हो रहा है बज़ए कुछ भी हो क्या कहना इन्हें कि यह बताइए कि आप लोग जेडियू के हैं तो अब क्या लग रही है कि गठवंधन तूट गया तो बार-बार जो इस तरह से आप बाला बदली करते हैं तो मुश्किल तो नहीं हो कि जब आप दिने में पूछेंगे लोग आप से कोई मुश्किल नहीं होगा यह सवाल बनता क्या बार-बार गठवंधन बदलना नितिश कुमार जी का मन में क्या है नहीं है यह क्या चाह रहे हैं यह सवाल तो अभी से उटना शुरू हो गया नितिश में आपके पास आता हो लेकिन जबरदस्थ खुशी इस वक्त आरजेडी के खेमे में है पवन नारा इस वक्त राबडी देवी के घर के बाहर मौजूद है पवन आप ज़रा बात कीजिए लोगों से एक बार फिर सरकार का हिस्सा बनेगी आरजेडी तेजस्पी यादव अभी मुख्यमंतरी करेंगे कहें नहीं सकते हैं हलाकि नितीश का मानना है कि जो भी डील हुई है उसमें मुख्यमंतरी का पद नितीश कुमार ही अपने पास रखेंगे ये बात सामने आ रही है पवन तो एक बार फिर से आपको मता दें बड़ी तेजी से घटना करा में इस वक्त पटना में बदल रहा है जेडी उन्हें अपनी बैठक में एलान कर दिया है कि हम बीजेपी के साथ अपना गठबंदन तोड़ रहे हैं आपके सामने तस्वीर मुख्यमंतरी आवास की है जहां पर थोड़ी देर के बाद हो सकता है नितीश कुमार बाहर आएं उन्होंने अपने साथियों से मना किया कोई बात नहीं करेगा लेकिन नितीश चंदर हमारे सयोगी उनके पास ये सूचना अंदर की बैठक से आ चुकी है कि गठबंदन तोड़ने का एलान नितीश कुमार ने अंदर कर दिया है अपनी पार्टी की विधायकों और सांसदों के सामने आरजेडी के खेमे में जशने मा मिठाई बट रही है विक्टरी साइन दिखाया जा रहा है जाहिर है कि अब उन्हें ये निश्चित है कि बीजेपी की सरकार गई नितीश कुमार के साथ अब वो सरकार का हिस्सा बनेंगे गठबंदन गया है तूट तो ये जो आपको हमारी स्क्रीन पर दो तस्वीरें इस बक दिखाई दे रही है आंकडों की इसको भी मापको बता दे 22 तरफ जो तस्वीर आपको दिखाई दे रही है बीजेपी 77, जेडियू 45 और हम 4 खुल मिलाकर 126 अब ये हो गई है बीते दोर की बात क्योंकि ये गठबंदन तूट चुका है अब बीजेपी सरकार में सर नहीं रहेगी अब जो दूसरी तरफ दाई तरफ आपको जो आंकडे दिखाई दे रहे हैं और जो पार्टियां दिखाई दे रही हैं ये मिलकर नई सरकार बनाएं तो पिछली अब जो सरकार चल लही थी उससे जादा बहुमत के साथ वाली सरकार जो है वो बिहार में चलेगी नितीश चंदर के पास एक बार फिर हम चलते हैं नितीश अभी आप लोगों से बात कर रहे थे एक व्यक्ति ने कहा कि ऐसा कब तक चलेगा कि नितीश जी पाला में बनाई थी जो सुशाषन बाव के नाम से जाना जाए थे जो एक विचाधारा को साथ लेकर चलने की बात करे थे कर पूरी ठाकूर लोहिया और तमांग ये बातें लेकिन अब तो जिस तरह से पिछले कुछ दिनों में उन्हें बार बार गठबंदन मतला है तो निश्य बार इस तरह की खबरे आई है उसका असर जरूर पड़ेगा और देखें जो हमारे पास जानकारी है कि ये सब कुछ नितिश कुमार ने पहले ही प्लान कर लिया था ये को अचानक नहीं हुआ है आप इस पिछले कई घटना क्रम को देखें नितिश कुमार ने संकर देना श वो अब कुछ क्या करने बाले है तो निशित रूप नितिश कुमार जाएंगे वो अपना इस्तीफा देंगे राज जपाल को क्यूंकि अब ये सरकार इस रूप में तो नहीं रही या नहीं रहेगी और उसके बाद फिर दोबारा है दोबारा चैन किया जाएगा कौन होग कौन बनेगा मुख्यमंतरी कौन बनेगा मुख्यमंतरी देखें पिछले दो बार को एदिया आप देखें 2013 और 2017 में जब उन्होंने पाला बदला था उस समय जो हमने देखा कि जब वो इस फैसले पर आये तो उन्होंने सबसे पहले राजबहुन जाकर इस्तिफा दिया और उसके बाद जो नया मंत्री मंडल है वो गठन हुआ फिर विधान सवा में उन्होंने बहुमत सामीत किया इस बार भी बहुत संभव है यह हो लिए दूसरा विकल्ब हो सकता है कि नितिश कुमार जो बीजेपी के जो मंत्री हैं उनको वरखास्त करके राजयपाल को सिर्फ आरजेडी के कोटे के जो नए मंत्री हैं उनके लिश्ट सौप दें और फिर वो इना सिफा दिये इसे जारी रखें क्योंकि स्पीकर बीजेपी का है नितिश कुमार के मन में यह बात भी होगी कि कहीं अदे में बात न हो जाए तो अम नहीं करें हैं यह तमाम बिकल्प हैं चल रहा है और समभव है कि नितिश कुमार ऐसा भी करें लेकिन बहुत उमीद की है जैसा हमने 2013 में किया था उन्होंने सुशिल मुदी नंकिशोर रियादव बुलाया था वो नहीं पहुंझे तुने बर्खास्त कर दिया था इस बार वो क्या करते हैं क्या उनको बुलाते हैं या फिर सीधे उन्हें बर्खास्त करते हैं या फिर इस्तिफा देते हैं ये सारी बातें अभ बाते हैं वो रखेंगे और निश्यत रूप से अब ये सारे सवाल खड़े होंगे इंतजार इसी बात का है और यहीं काने की कब नितीश कुमार बाहर निकल कर कुछ ऐलान करते हैं एक बार फिर आपको अब हम राबरी देवी के घर के बाहर लेकर चलते हैं जहां पर महागट तस्वीर यहां बहुत कुछ बता रही है जैसे ही ये संकेत पहुंचे हैं अब समर्थकों का राबरी आवास पर पहुंचना शुरू हो गया है ये तस्वीरे अपने आप में देखने में इसलिए महत्पूर है क्योंकि कल शाम लगबग चार बजे हम जब राबरी आवास प पहले हुआ था जिसमें सबसे बड़ी तस्वीर यहां तेजस्वी आदव की है और तेजस्वी फिलहाल इस पूरी महागटवंदन की बैटक यगवाई भी कर रही हैं चाहे वो लेफ्ट हो या कॉंग्रेस हो दोनों ही दलों के नेताओं का कहना है कि तेजस्वी हमारे निर करने के लिए वो फिलहाल तेजस्वी आदव के साथ है समर्थकों में जोशे कुछ समर्थकों से बात कर लेते हैं सर कहां से आप आए हैं और क्या संकेत मिले थे आपको की सत्ता परिवर्तन होने वाला है अगर इसमें 13 करोड जनता की जीत है तो नितीश कुमार की जीत कैसे है नितीश कुमार सत्ता कोई भी हो गठवंदन कोई भी हो मुख्यमंत्री वो या आपकी बार बदलाव है 13 करोड जनता की जीत है बस अमें ही बोलेंगे इससे जादा कुमार जाहेंगे तेजस्वी मुख्यमंत्री बने आपकी बार 13 करोड जनता को बचाना है तेरा करोड जनता जत्तक नहीं बचे कुछ नहीं होगा कौन बचाएंगे नितीश की तेजस्वी महागठवंदन बचाएगा और उस महागठवंदन में अब की बार नितीश कुमार भी होंगे लेकिन सवाल यह है कि जिस महागठवंदन के तेजस्वी यादव निर्विवाद नेता है उस इक्वेशन में अगर नितीश कुमार आते हैं तो इक्वेशन कैसी होगी बिक ब्रदर कौन होगा अगुआई कौन करेगा और छोटा भाई कौन होगा क्योंकि बीजेपी और जेडियू के गठवंदन में सबसे बड़ी दिक्कत या परेशानी नितीश कुमार को थी वो थी कि वो छोटे भाई की भूमिका में आ गए और उनको जो मुख्यमंत्री पद मिला था वो उनके नंबर गेम के आधार पर नहीं बलकि मजबूरी के आधार पर मिला था लेकिन वही परिस्तिती तो अब भी रहने वाली है बलकि यहां तो फासला उनके और बीजेपी से ज़ादा है उनके और आरजेडी के बीच में पवन जरा जो आपकी पीछे समर्था के इनसे पूछिए तेरस भी आदा इस बार मुख्यमंत्री बनेंगे चाहते हैं कौन रहेगा मुख्यमंत्री इस नई सरकार में रहें लेगे हैं तो आप ने दा को मुख्यमंत्री के दोर पर देखके जरूर चाहते हैं सथोड़ी है कि नहीं इसके लेकर के थोड़ा सा दिक्त हुई है ऑर जो है दुरुपियों किया गया है किसी आद उन से पूछ लेते हैं बिधी मुख्य मन्तょम्त्री a कोई डरीन सबसे बड़ी कि पिहार की जंदा के लिए अपने लडाई लड़िन और रंग लाद ऑhn definitions पूंजी पतियोह से सरकार से क्या बदल गया नितीए पूंछाल वह ही मतर मैं बातसना वह है दना रहे है कि बीजेपि नहीं है दना रहे है इस पूरी एक्वेशन में इसी बात का जश्ट मना रहे हैं। के ऊपर करप्शन के केस जारी हैं। इछे मुड़कर दिये गए बयानों, गठ बंदनों और कर्मों को लेकर राज़िती में चर्चा कम होती है। और जब फायदा हो, जब हित सद रहे हो, तो बहुत सी ऐसी चीजों को लेकर नर्मी खीची जाती है। ललन सिंग, जेडियू के अध्यक्ष हैं, यह वही ललन सिंग हैं जो कहते थे कि नितिश कुमार के पेट में भी दात है। और यही वह तेजस्वी आदम हैं जो नितिश कुमार को पल्टू चाचा कहते थे। तो यह सब बयान अब इतिहास के गर्त में हैं और अब सब को सत्या का सुनहरा भविश्य दिखाई दे रहा है। और यह आज की राजनिती की हकीकत है। महराश्ट्र में जो हुआ हुआ हमने देखा किस तरह से कॉंग्रेस और शिव से न एक साथ आई थी। तो अब यह माईने बदल चुके हैं कि पूर्व में क्या बयान दिये थे। अब भविश्य को सुधारने के लिए क्या बयान दि अब की बार अपने पल्टू चाचा के लिए पल्टू चाचा तो अब आधरनी चाचा हो गए देवेंद्र अब जैसा वो कह रहे हैं कि पीछे क्या कहा क्या सुना किसी ने किसको याद है नहीं देखें तो इसमें कोई फायदा होता हुआ दिख रहा हो नितिश्कमार को ऐस के साथ उनको वह कंफर्ट हो ही नहीं सकता आपने सिफ एक बात उधारन दिया जैसे लाला प्रशाद्यादों के चारक होटाले का डे टूडे जो प्रशासन होता है उसमें भी आर्जेटी की जो फंक्शनिंग होती है बीजेपी के तुलना में वह कई गुना ज्याद आकरा समक होगी और वहां पर नितीश कुमार से बहुत कंफर्टेबल हो ही नहीं सकते हैं आज से 6 मिने बाद 8 मिने बाद अगर आप तस्वीर देखेंगे तो बहुत कुछ अलग नजर आएगा नितीश कुमार के अपने उपिनियन में क्या हो बैक्रूम बात करें तो यह नितीश यह सारी चीजें वो कहते रहें और अगर फिर से उसी व्यक्ति के साथ सरकार बना रहे हो तो इसमें कोई फायदेवाली बात तो है नहीं है इगो वाली बात ज्यादा दिख रही है उनके जेडियू के अंदर आपसी खींस्तान थी पिछले बिरांसवाई चुनामा उनकी ज नितिश कुमार चिरते थे स्पीकर के साथ जो कुछ हुआ वहां पर आपने देखा कि इस पिकर साथ उनकी तू-तू मैं में हुई और उस विवाद के निप्टारे के लिए जब नितीश कुमार यह चाते थे कि विजय सिना जो की स्पीकर उनको लेकर मुक्यमंत्री आवास नितिश कुमार का जो पॉलिटिकल इगो है उसको बार-बार चोट कम पहुचा रही थी और नितिश कुमार के अपना विक्ति तो देखें अपनी फितरत देखें तो किसी भी एक विक्ति के साथ या एक डल के साथ वह बहुत लंबा रिस्ता नहीं रखते जैसे उनके एगो ग्रूप के लीडियर के साथ बैठे थे तो उसके बाद उन्होंने एक बार कहा था कि एक गलती हो गई उस गलती को सुधारने के चक्कर में और कई सारी गलतियां हो रही है तो यह नितिश कुमार का अपना स्टाइल होता है अपनी राजीती उनकी इस प्रकार की होती है उस इसली बार तो खुलकर कहा था कि हमारा सरकार चलाना मुश्किल हो गया था दूबर हो गया था आरोप लग रहे थे हमारे उपर सरकार के उपर भष्चाचार के आरोप लग रहे थे अब देखते हैं इस बार वो क्या कहते हैं नितिश चंदर हमारे सियोगी जुड़ए हमार साथ वो मुख्यमंतरी आवास के बाहर ही मौजूद है नितीश इससे पहले मुख्यमंतरी भले कुछ ना बोले हो लेकिन जो पार्टी के एथेक्शन ललन सिंग वो तो खुलका रिशारों में कही चुके हैं कि बीजेपी उनकी पार्टी को नुक्सान पहुंचा रही थी चिर कि उनका राष्टी अद्यक्ष कैमरे पर आकर सब कुछ कह गया और सबुछ बता गया यही लाइन उनकी काफी थी कि चिराग मॉडल 2 के जरिये आर्सेपी सिंग बीजेपी के साथ मिलकर साजिश रच रहे थे फिर उन्होंने कहा कि उनका तन यहां था मन वहां था फिर एक पिन बाद उन्होंने कहा कि आर्सेपी सिंग जब मंत्री बनाए गए थे तो वो खुद से बने थे और इस चाथ को ने खुद ही कहा है कि यह साने उनको कहा कि आप बन जाईए आप नंपर समती है तो क्या बीजेपी तै करेगी कि जेडू का मंत्री कौन होगा तो यह शब् से ही जब वो भी मंत्री बनना चाहते थे केंदर में दो दावेदार थे रसेपी सिंग ललन सिंग और 19 में हमने देखा कि इन ही दोनों के बिच लड़ाई हो गई थी और इसके वज़ा से मामला रुक गया फिर 21 में रसेपी सिंग बन गए तब ललन सिंग उसी समय से लगातार वो नितिश कुमार के साथ रहे और इस बात का एक तरह से उनकारी देते रहे कि आर्सेपी सिंग जो है वो पार्टी के हित में काम नहीं कर रहे हैं बीजेपी के साथ मिल गए हैं और ये सारी बाते नितिश कुमार को बताई जाती रही और अब जब उन्होंने कहा कि हमारे पास सांक्ष है, सबूत है, तो अब ये देखना होगा कि वो कौन से सबूत है, क्या कोई आडियो टेप है, क्या विधायकों को फोन गया था, ऐसा कोई टेप है, क्या वो टेप सारजुनिक किया जाएगा, क्या इन सबूतों को मीडिया के सामने भी रखा जाएगा, तो ये सारी बाते कही जाएंगी, जाहिरे अधार तो बना नहीं पड़ेगा, आखिर आप गटवंदन छोड़कर बार-बार क्यों जा रहे हैं, और बीजेपी ने तो साफ कर दिया था, 24 तक, 25 तक आप मुख्यमंत्री रहेंगे, 24 का चुनाओ, 25 का चुनाओ हम आपके साथ लड़ेंगे, जब इतनी clarity हो बीजेपी की तरफ से, 45 आपका विदायक हो और आप मुख्यमंत्री हो, उसके बाद भी बीजेपी पर आरूप लगना आसान नहीं था जेडियू के लिए, औ और ये आधार RCP सिंग के जड़िये मिला है, लेकिन अंदर खानी की जो खवरें हैं, वो ये भी है कि जो बीजेपी के नेताओं के जो कुछ बयान थे, पिर स्पीकर के कुछ जो बाते आई विदान सभा में, उन सब बातों से नितिश कुमार परेशान थे, एग्रेसिव हि है कि बीजेपी ने अपनी तरफ से क्लियर कर दिया था कि अगला लोक सभा चुनाओ, बिहार का अगला विदान सभा चुनाओ, जेडियू के साथ मिलकर ही बीजेपी लड़ेगी, ऐसे में ये आरोप लगाना उनके उपर कि वो पार्टी तोड़ना चाहते थे, पार्टी को खतम करना चाहते थे, तो इसकी पीछे कोई बहुत ठोस आधार होना चाहिए, बड़ी कयास लग रहे हैं इस बारे में कोई आडियो टेप हो सकता है, शायद किसी नेता का, कि वो कोई बात कर रहा हो, कुछ विधायकों को तोड़ने की अलुभाने की बात कर रहा हो, तो इस